नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोग एक Python Casting की वीडियो बनाएंगे, तो मैंने Python Casting की आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही अच्छी बना दी है, जो कि आप लोग देख करके खुश जाएंगे और पूरा Python Casting आप लोग समझ लेंगे दोस्तों। तो हम लोग बात करने वाले हैं Python Casting पे दोस्तों। इस वीडियो को आप आखिरी तक देखते रहिएगा और जिसने भी इसको सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे दोस्तों, बिल्कुल भी आप लोग भूलिएगा मत। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Python Casting के बारे में। तो मैंने आपको बताया था कि Python Casting क्या होता है। There may be times when you want to specify a type onto a variable. जब हमें कोई भी, अ, एक टाइप को स्पेसिफाई करना होता है तो this can be done with casting, यानी किसके माध्यम से हो सकता है, ये Casting के माध्यम से हो सकता है। Python is a object oriented language. आप लोगों को पता है कि Python हमारा पॉप और ऑप दोनों लैंग्वेज है। And such as it use classes to define the data types including the primitive types, यानी कि कुछ टाइप्स से हम लोग क्या करते हैं, इसको आसानी से डिफाइन कर देते हैं दोस्तों। बेसिकली हमारे थ्री टाइप्स होते हैं, इंटीजर, फ्लोट और स्ट्रिंग। क्या क्या होते हैं? इंटीजर, फ्लोट और स्ट्रिंग होता है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग अब बताएंगे कि इसमें कैसे हम लोग कन्वर्ट करते हैं, कैसे हम लोग Python Casting को यूज करते हैं। हम लोग पूरा डिटेल में जानेंगे, एक एक करके जानेंगे, कोई भी एक ऑप्शन हमारा छूटना नहीं चाहिए ताकि हमें प्रॉब्लम फ्यूचर में ना हो दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूं कि ऑलवेज आप लोग uniqueonlineguru चैनल पे बने रहा करिए। तो दोस्तों देखते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है इंटीजर, क्या दिया हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है इंटीजर दिया हुआ है। मैंने आप लोगों को बताया भी है कि यहाँ पे क्या दिया हुआ, हमारा इंटीजर दिया हुआ है। अब इंटीजर देखिए हमारा क्या है, इंटीजर की बात अगर हम लोग करें तो यहाँ पे दिया हुआ है x is equal to in one दिया हुआ है ना, इंट वन। अगर ये इंटीजर में ऑलरेडी है तो इंटीजर में ही कन्वर्ट करेगा, सीधी सी बात है। अगर ये हमारा 2.8 है तो मतलब किस में है, फ्लोट में है, तो इसका मतलब क्या होगा कि फ्लोट जो है हमारा, जब इसको हम लोग इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या करेगा, डेसिमल के पीछे वाला नंबर गायब कर देगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें स्ट्रिंग की, आप लोगों को पता है कि जब हमारा कोई भी वर्ड, कोई भी नंबर जब स्ट्रिंग में होता है तो उसके आगे पीछे डबल कोट्स या सिंगल कोट्स लगा होता है दोस्तों, ठीक है। तो उसको भी जब हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो डबल कोट सिंगल कोट्स नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ आपके वर्ड्स या कोई भी, अ, नंबर जिसको हम लोग कह सकते हैं अल्फा न्यूमेरिक नंबर आएगा, कोई भी चेंजिंग नहीं होगा उसमें, ठीक है। अब हम बात करते हैं फ्लोट्स की, तो फ्लोट्स में क्या होता है भाई, फ्लोट्स का भी फंडा समझ लेते हैं, बहुत आसान है हमारे लिए।
फ्लोट्स की अगर हम लोग बात करें तो S X is equal to float one दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो मैंने आप लोगों को बताया है कि जो हमारा फ्लोट होता है उसके पीछे एक डेसिमल लगा होता है। क्या लगा होता है? डेसिमल लगा होता है। तो जिसके पीछे लगा हुआ है बल्ले बल्ले, जिसके पीछे नहीं लगा हुआ उसके पीछे ऑटोमेटिक क्या करेगा? फ्लोट इनपुट कर देगा। तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है, फ्लोट वन की बात करें तो 1.0 दे दिया, 2.8 ऑलरेडी फ्लोट में है तो क्या किया, एग्जैक्टली उसको यहाँ पे क्या कर दिया, आउटपुट दे दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है, फ्लोट थ्री स्ट्रिंग में दिया हुआ है तो 3.4 का जीरो कर दिया, और हमारा क्या दिया हुआ है, पॉइंट स्ट्रिंग में दिया हुआ, तो भी हमारा क्या किया, एग्जैक्टली वही चीज को वहां पे आउटपुट में कन्वर्ट कर दे रहा है। तो दोस्तों ये हमारा फ्लोट हो गया। इसी में होता है एक स्ट्रिंग होता है जिसको आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, जिसके आगे पीछे क्या लगा होता है, कोई डबल कोट्स लगा होता है या सिंगल कोट्स। मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि डबल कोट्स और single quotes that are same, कोई भी चेंजिंग इसमें नहीं होती है, ठीक है। तो स्ट्रिंग में डबल कोट्स देखिए यहाँ एस वन लगा हुआ है तो डायरेक्टली एस वन को उतार दिया भाई, टू लगा हुआ है टू को दे दिया, थ्री पॉइंट जीरो लगा हुआ है थ्री पॉइंट जीरो दे दिया। एग्जैक्टली अगर किसी भी वर्ड के पीछे आगे अगर लगा हुआ है हमारा डबल कोट्स या सिंगल कोट्स तो वो क्या है, स्ट्रिंग है। तो दोस्तों ये है हमारा Python Casting का वीडियो। हम आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, इसको तो कतई नहीं भूलना है। अगर सब कुछ भूल जाइएगा लेकिन लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।